आज हम बनाएंगे halwai jaisi रसीली, जूसी और बहुत ही टेस्टी balushahi recipe, और इसे हम बनाएंगे गेहूं के आटे से। जी हाँ, गेहूं के आटे से घर पर ही बहुत ही टेस्टी balushahi बनके रेडी हो जाती है। बिना मैदा ये balushahi खाने में बहुत ही टेस्टी है। बस कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं, इसे परफेक्टली फॉलो करें तो इसी तरह से परफेक्ट रेसिपी आप घर पे बना के रेडी कर सकते हैं। तो अब चलिए इसे झटपट बनाना शुरू करते हैं। balushahi बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ढाई कप गेहूं का आटा। गेहूं के आटे को एक बार छन्नी से छान लीजिए और इसी में हम डालेंगे एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर, जस्ट अ पिंच यानी वन फोर्थ टीस्पून नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। बेकिंग पाउडर आटे में अच्छा मिक्स होना चाहिए क्योंकि जो balushahi फूलती है ये बेकिंग पाउडर से ही फूलती है। जब बेकिंग पाउडर अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे घी। तो ढाई कप गेहूं के आटे के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप घी यूज़ किया है। अब घी को हमें हाथ से अच्छा मिक्स करते हुए इसे रब करना है। तो हल्का हल्का दोनों हाथों से इसे रब करेंगे और घी को आटे में अच्छा मिक्स कर लेंगे। घी balushahi में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। घी से जो balushahi होती है वो अंदर तक अच्छी फ्राई होती है, अच्छी पकती है और टेस्ट भी इसका बहुत ही बढ़िया आता है। जब घी अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करते हुए पानी डालेंगे और इसका हल्का सॉफ्ट आटा गूंथ लेना है। अब यहाँ पे जो ये balushahi का आटा होता है इसे मसलना नहीं है हमें, बस अच्छे से मिक्स करना होता है। तो इस पूरे आटे को गूंथने के लिए मुझे यहाँ पे थ्री फोर्थ कप पानी लगा है और इसी तरह से हल्का हल्का सॉफ्ट आटा मैंने यहाँ पे गूंथ लिया है और इसे अब ढक्कन से ढक देंगे और इसे भीगने के लिए छोड़ देंगे। तो इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए कम से कम इसी तरह से भीगने देना है। तो जब तक हम बनाते हैं balushahi की चाशनी, चाशनी के लिए एक पतीले में मैंने यहाँ पे ढाई कप चीनी ली है। ढाई कप हमने आटा लिया था, उसी के लिए मैंने यहाँ पे ढाई कप चीनी यूज़ की है। और इसी में हम डालेंगे दो से थोड़ा कम पानी, यानी एक कप और थ्री फोर्थ कप मैंने यहाँ पे पानी लिया है। और तेज़ आंच पे इसे चम्मच से मिक्स करते हुए हमें अच्छे से उबाल देना है। पानी अगर ज़्यादा डालेंगे तो इसे ज़्यादा देर तक चाशनी बनाते रहना पड़ेगा, उबालना पड़ेगा, तो पानी मेजरमेंट से ही डालें। तेज़ आंच पे पाँच मिनट में इसे अच्छा उबाल आना शुरू हो चुका है। अब जो हमारी ये चाशनी है ये एकदम परफेक्ट होनी चाहिए। वो कैसे, मैं आपको बताती हूँ। जब इस तरह से अच्छे से उबाल आना चालू हो जाएगा चाशनी में, तब हाथ से हल्का सा चेक करें। नॉर्मली हम जो एक तार की चाशनी लेते हैं उसी से हमें यहाँ पे आधी कच्ची चाशनी लेनी है, यानी तार जब ऐसा बस हल्का सा बनते ही टूट जाए, इसी तरह से ये चाशनी होगी। हाथ को हल्का सा गाढ़ा चिपचिपा लगेगा और आधी कच्ची चाशनी बनेगी, यानी तार पूरी नहीं बनेगी इसकी। तो गैस को बंद करके मैंने चाशनी को नीचे उतार लिया है और इसी में डालेंगे एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर और इसे ठंडा होने दें। ये हमारी balushahi की चाशनी बनके रेडी हो चुकी है।
और यहाँ पे जो हमने balushahi का आटा गूंथ के रखा था, ये अच्छा भीग चुका है। अब इसे हाथ से बस ऊपर नीचे हल्का सा मिक्स कर लें और balushahi बना लें। Balushahi एक तरह से देखें तो हमारे इंडियन डोनट ही होता है। छोटा छोटा नींबू के साइज़ इतना इसका पीस लेना है, क्योंकि balushahi फ्राई होने के बाद डबल हो जाती है फूल के, तो उसी हिसाब से हमें इसके शेप बना लेना है। तो हाथ के कोने की मदद से मैंने इसे बीच में गोल करके होल कर लिया है। बीच में होल करना बहुत ज़रूरी है। जो हमने balushahi को बीच में होल किया है, इसी से balushahi अंदर तक अच्छी फ्राई होगी। तो ऊपर ऊपर छोटा सा होल ना करें, अच्छे से गोल वाला होल करें इसे। आप चाहे तो किसी गोल चीज़ से या उंगली से भी होल बना सकते हैं। तो इसी तरह से मैंने आधी जो है आटे की इसी तरह से balushahi बना ली है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करना balushahi का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। तो तेल जो है वो अच्छा हमने लेना है यहाँ पे कढ़ाई में और इसे हल्का गर्म करना है। यहाँ पे एक छोटी सी टिप मैं आपको बताऊंगी। कभी भी जो balushahi होती है या कोई भी चीज़ हम जब ज़्यादा फ्राई करना होता है, जब छोटा सा टुकड़ा डाल के फ्राई करें, इससे हमें पता चलेगा कि ये अच्छे से फूलेगी या तेल में मिक्स होगी, इससे हमारा तेल ख़राब नहीं होगा और आटा भी वेस्ट नहीं होगा। तो छोटा सा टुकड़ा मैंने फ्राई कर लिया था। अब धीमी आंच पे balushahi को मैंने इस तेल में डाल दिया है। इसे हमें तब तक फ्राई करते जाना है जब तक कि ये अपने आप ऊपर ना आ जाए। तो एक से डेढ़ मिनट में ही balushahi हमारी तैरते हुए फ्राई होते हुए ऊपर आ जाएगी। ये देखिए। अब गैस को हम यहाँ पे मीडियम आंच पे रखेंगे और इसे पलट देंगे। तो ये जो balushahi फ्राई होते हुए ऊपर आती है, ये एकदम परफेक्ट साइन है, हमारी balushahi एकदम अच्छे से बन रही है। तो इसी तरह से हमें इसे अच्छा ब्राउन कलर होने तक फ्राई होने देना है। Balushahi के अंदर जो हमने होल किया था, इस वजह से ये अंदर का जो पार्ट होता है वो भी अच्छे से फ्राई होता है। और जो हमने आटे में शुरुआत में घी डाला था, वो जो ऊपर का गरम तेल है वो अंदर के घी को भी अंदर से गर्म करता है और balushahi को अच्छा क्रंची बनाता है, लेयर्ड बनाता है। तो अच्छा ब्राउन होने तक मैंने balushahi को फ्राई कर लिया था। इसे फ्राई होने के लिए मुझे सात से आठ मिनट लगे हैं। अब गैस को यहाँ पे मैंने बंद कर लिया है और इस balushahi को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तेल जो है हमारा बहुत ज़्यादा गर्म है, तो इसे तुरंत दूसरी balushahi फ्राई करने के लिए न डालें, तेल को हल्का ठंडा होने दें। तो हमने जो ये फ्राई की balushahi है, इसे हम अब चाशनी में डालते हैं। जब हम इसे बाहर निकालते हैं तेल से balushahi को, तब इसे एक मिनट के लिए रुकें और फिर इसमें डालें, क्योंकि अंदर balushahi के जो घी होता है वो अंदर ही अंदर फ्राई होते रहता है। तो सिर्फ एक से दो मिनट का पॉज लेना है और फिर इसे चाशनी में डालना है। दस से पंद्रह मिनट के लिए इस चाशनी में balushahi को डुबो के रखें, अच्छा भीगने दें। दस से पंद्रह मिनट से ज़्यादा ना रखें, क्योंकि जो balushahi होती है ज़्यादा अगर चाशनी में भीगेगी तो हल्की नरम होगी। तो balushahi हमारी चाशनी में भीगती जा रही है, तब तक हम यहाँ पे दूसरे balushahi बना के रेडी कर लेते हैं फ्राई करने के लिए।
तेल हमारा हल्का सा ठंडा हो चुका है। अब गैस हम यहाँ पे ऑन कर लेंगे और धीमी आंच पे ही जो हमने अभी balushahi बनाई थी वो इसमें डाल देंगे। यहाँ पे balushahi को अंदर डालने के बाद आप तेल के बबल्स दे सकते हैं। बहुत ही हल्के हल्के बबल्स आना शुरू हो चुके हैं। इसी तरह से तेल जो होता है वो हमें हल्का गर्म ही रखना है और सेम प्रोसेस में ही हम balushahi ऊपर आने तक रुकेंगे और फिर इसे पलट देंगे। तो एक मिनट में ही balushahi अच्छी ऊपर आ चुकी है। अब गैस को मीडियम आंच पे रखते हुए सेम प्रोसेस में हमें इसे फ्राई करते जाना है। हर दो मिनट में इसे पलटते जाएंगे, इससे ये इवनली फ्राई होगी। ये balushahi हमारी फ्राई हो रही है, तब तक यहाँ पे आप देख सकते हैं जो दूसरी balushahi हमने चाशनी में डाली थी इसे अब पलट देंगे। पलटने से ये भी balushahi जो है वो अंदर से, ऊपर से, नीचे से पूरी अच्छे से चाशनी में डूबी रहेगी और इसमें चाशनी अच्छा चले जाती है। और एक एक करते हुए सारे balushahi को मैंने इसी तरह से फ्राई कर लिया है और प्लेट में निकालना है। तो सात से आठ balushahi मैंने एक एक बार में निकाल लिया है फ्राई करते हुए और इसी तरह से चाशनी में डुबोते हुए इसे निकाल लेना है। दस से पंद्रह मिनट बहुत ज़्यादा होते हैं, इसमें चाशनी अच्छे से चली जाती है। ये देखिए मैं आपको एक पास से दिखाती हूँ। आप दिखने से ही पता लगा सकते हैं कि इसमें चाशनी कितनी अच्छे से जा चुकी होगी। और एक दूसरा साइन है, जब हम चम्मच से balushahi को हाथ से उठाते हैं तो ये बहुत ही हेवी लगेगी। इससे आप समझ जा सकते हैं कि balushahi हमारी कितनी अच्छे से जूसी बन चुकी है। एक एक करते हुए सारी balushahi अब प्लेट में निकाल लेना है और जो फ्राई करके रखी थी हमने balushahi वो अब इसमें डाल देंगे और इसे भी कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए चाशनी में छोड़ देना है। ये जो आधी कच्ची तार वाली हमने जो चाशनी बनाई है, इससे जो balushahi होती है वो ना ज़्यादा soft होती है और ना ज़्यादा क्रंची होती है, यानी एकदम परफेक्ट बनती है, वो अंदर तक चली जाती है चाशनी। और इसी तरह से एक एक करते हुए सारे balushahi मैंने बना के रेडी कर लिए हैं। बिना मैदे के गेहूं के आटे से बने हुए खस्ता और अंदर से बहुत ही जूसी balushahi हमारी बन के रेडी हो चुकी है। हल्के से काजू या बादाम के टुकड़े डालते हुए इसे गार्निश करें तो ये दिखने में भी बहुत ही अच्छी लगेगी। आधे घंटे के बाद देखोगे आप, ये जो balushahi होती है वो हल्की सी ऊपर से ड्राई हो जाती है, यानी अंदर ये पूरा चाशनी जो है वो सोख लेता है। तो आज की हमारी परफेक्ट गेहूं के आटे से बनी हुई balushahi बनके रेडी हो चुकी है। ये देखिए, मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो इसका जूस होता है वो अंदर तक कितना अच्छे से जा चुका है। तो इसी तरह से टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करते हुए आप भी अपनी balushahi बना के ज़रूर देखें, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो आज का ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।